नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, Nav Bharti Study Circle में आप सभी का स्वागत है, अभिनंदन है। मैं Dr. Premlata आज आपके समक्ष कुछ फाइनल लेसन की कुछ प्रेजेंटेशन है उनको लेकर, उनकी सूचना को लेकर, उसकी सूचना को लेकर उपस्थित हूँ। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपके लिए फाइनल लेसन किस तरीके से उसकी डायरी को आपको मेंटेन करना है और कौन से तरीके से आपको फाइनल लेसन की पूरी जिम्मेदारियों को निभाना है। देखिए स्टूडेंट्स, फाइनल लेसन आपके हाथ की बात होती है, आपका स्वयं का, स्वयं की भागीदारी उसमें होती है। आप लोगों की भागीदारी से आप फाइनल लेसन को संपूर्ण अच्छे तरीके से कर सकते हैं। प्रिय विद्यार्थी, विद्यार्थियों से मेरा निवेदन है कि इस कोविड नाइन्टीन महामारी से पूरा विश्व जूझ रहा है, ऐसे में मेरे चैनल Nav Bharti Study Circle ने आपकी नियमित कक्षाएं चलाई, चला रखी हैं, जिनका लाभ आप उठा रहे होंगे। अब मैं आपको यहाँ फाइनल लेसन की जानकारी लेकर के उपस्थित हूँ। देखिए स्टूडेंट्स, फाइनल लेसन आपका आपके सब्जेक्ट में, जो आपका सब्जेक्ट प्रथम वर्ष वाले बच्चों का जो, जो अपना सब्जेक्ट है, कौन सा सब्जेक्ट जो आपका ऑप्शनल होता है, वही सेकंड ईयर वालों के लिए जो आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट है उसी की फाइनल लेसन आपका, यानी उसी का प्रायोगिक परीक्षा आपकी यहाँ होने वाली है। प्रायोगिक परीक्षा 75 मार्क्स की होती है। इसकी डायरी को किस तरीके से मेंटेन करना है, ये सब जानकारी मैं आपको बताने वाली हूँ। वार्षिक पाठ्य योजना निर्माण की विधि क्या है, कौन-कौन सी सहायक सामग्री इसके अंदर प्रयोग में लाई जा सकती हैं, दैनिक पाठ्य योजना से थोड़ा अलग तरीका इसका होता है। देखिए स्टूडेंट, राजस्थान विश्वविद्यालय के नियमानुसार बीएड प्रथम वर्ष व बीएड द्वितीय वर्ष के सभी प्रशिक्षणार्थियों को अपनी इस प्रायोगिक परीक्षा को संपूर्ण करना अनिवार्य होगा। आप यह फाइनल लेसन अच्छी तरीके से निभाएं। इस फाइनल लेसन में आपकी भागीदारी अनिवार्य होगी। आपका प्रेजेंटेशन कैसा होगा, ये सारी चीज़ें यहाँ मायने रखती हैं। देखिए स्टूडेंट, सुनिएगा आप कि इस फाइनल लेसन में आपकी भागीदारी अनिवार्य है। आपका प्रेजेंटेशन कैसा होगा, आपका ड्रेसिंग सेंस क्या है, आपका ड्रेसअप कैसा है, ये, अ, ड्रेसिंग सेंस भी आपका अध्यापक वाला ही होना चाहिए। आपके फाइल को बनाने का तरीका एकदम अच्छा होना चाहिए। वार्षिक पाठ्य योजना की फाइल वो अच्छे से मेंटेन होनी चाहिए। फाइनल लेसन की फाइल को किस प्रकार से मेंटेन करना है, कैसे बनाना है, वो फाइल बनाने का तरीका लेकर के मैं आपके सामने उपस्थित हूँ। मेरे वीडियो पर आप लगातार बने रहिएगा, क्योंकि पाठ प्रस्तुति से लेकर लास्ट पाठ मूल्यांकन तक मैं इस वीडियो की के माध्यम से आपको जानकारी देने वाली हूँ।
देखिए स्टूडेंट, पाठ की प्रस्तुति कैसी होगी, यानी कि आपकी पाठ प्रस्तुत आपको करना है, उसमें आपको ये जो शिक्षण बिंदु हैं, यानी कि शिक्षण बिंदु कौन-कौन से होते हैं, अपने छह शिक्षण बिंदु जो हमने आज तक आपको पढ़ाए हैं, उसमें ये कौन-कौन से होते हैं, उन शिक्षण बिंदुओं के अपेक्षित व्यवहारगत परिवर्तन कैसा होता है। जैसे ज्ञान का ज्ञान एक बिंदु है, अवबोध है, ज्ञानोपयोग है, कौशल है, अभिरुचि है और अभिवृत्ति है। ये छह बिंदु हैं, इन्हीं के सामने अपेक्षित व्यवहारगत परिवर्तन दिए गए हैं, इनको कैसे बनाना है, इस तरीके से आपको अपनी फाइल को मेंटेन करना है। ज्ञान के लिए दो क्वेश्चन आपको लिखने हैं, अवबोध के भी, ज्ञानोपयोग के भी, कौशल के भी, अभिवृत्ति के भी और अभिरुचि के भी, यानी अभिरुचि अभिवृत्ति तक आपके छह कौशल यहाँ संपूर्ण होते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, आप मेरी इस पीडीएफ को कॉपी करने की ना सोचें, लेकिन अपने आप को इस के माइंड में, अपने दिमाग में इस पीडीएफ को फिल कर लें कि अपने सब्जेक्ट को रखते हुए, चाहे सब्जेक्ट कोई सा भी हो, साइंस हो, मैथ हो या फिर सिविक्स हो, इकोनॉमिक्स हो, कॉमर्स हो, सब्जेक्ट कोई भी हो, फाइल इस तरीके से ही मेंटेन होगी। लेकिन एक बात ध्यान रखने की है students, Hindi, English and Urdu और संस्कृत, ये सारे सब्जेक्ट की फाइनल लेसन थोड़ा अलग पैटर्न से बनता है, उसकी वीडियो आपके लिए अपलोड कर दी जाएगी। इन सभी व्यवहारगत परिवर्तनों को और शिक्षण बिंदुओं को लिखने के बाद हमें नेक्स्ट जो सेकंड जो पेज होता है, एक पेज को हमें खाली छोड़ना है और जो हमारा राइट हैंड पे जो पेज होता है उससे हमें इसकी शुरुआत करनी है। फिर सेकंड जब हम पन्ना पलटते हैं तो उसमें जो हमारा लेफ़्ट हैंड का पेज होता है उसको हमें खाली छोड़ना होता है और राइट हैंड के पेज पे हमें लिखना होता है। इसके बाद आ जाते हैं हम शिक्षण बिंदु पे। देखिए स्टूडेंट्स, प्रत्येक जो आप, आपकी दैनिक पाठ्य योजना होती है या वार्षिक पाठ्य योजना जो भी है, सबके अंदर तीन शिक्षण बिंदु होते हैं। तीनों शिक्षण बिंदुओं को आपको अपेक्षित व्यवहारगत परिवर्तन के नीचे आपको लिखना है और उनको बताना है। इसके बाद सहायक सामग्री। देखिए स्टूडेंट, सहायक सामग्री में यहाँ लिखा हुआ है श्यामपट्ट, चौक और पॉइंटर, ये तो होते ही हैं, लेकिन इसके अलावा आप पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन से पढ़ा रहे हैं या आप O H P overhead projector से पढ़ा रहे हैं, उस तरीके की सहायक सामग्री आपकी फाइल के अंदर फिल होनी चाहिए। यानी कि आपकी फाइल के अंदर यदि आप पीपीटी से पढ़ा रहे हैं तो उसकी सीडी आपके फाइल के अंदर होनी चाहिए। यदि आप ओवरहेड प्रोजेक्टर से पढ़ा रहे हैं उसकी भी आपके साथ सीटें होनी चाहिए। देखिए स्टूडेंट्स, इस लेसन को बना बताने के बाद मैं आपको सीडी और जो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की जो सीटें होती हैं, उनको भी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लास्ट में बताऊंगी। जितना अच्छा प्रेजेंटेशन होगा उतना ही इम्प्रेस आपके फाइनल लेसन को देखने वाले होंगे। ये इस तरीके से तीसरा जब पेज, वही हमें क्या लेना है, लेफ्ट हैंड पे हमें नहीं लिखना है, लेफ्ट हैंड वाले पेज पे हमें नहीं लिखना है, राइट हैंड पे आ जाना है। राइट हैंड पे हमें सबसे पूर्व पहले पहले सबसे लिखना है कि पूर्व ज्ञान, जो भी हम लेसन पढ़ा रहे हैं उसके पूर्व ज्ञान के बारे में। जैसे अब मैंने ये लेसन है मेरा, तो इसके बारे में विद्यार्थी आपातकाल के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं, क्योंकि मेरा टॉपिक क्या था, नागरिक शास्त्र का आपातकाल। तो इसकी इस तरीके से लिखते हुए फिर हमने प्रस्तावना करनी है। देखिए स्टूडेंट्स, हम बार बार आपको एक ही बात सिखाते हैं कि प्रस्तावना आप बच्चे के पूर्व ज्ञान को की जानकारी के लिए हम प्रस्तावना करते हैं, तो वो प्रस्तावना हमारी जिग जैग होनी चाहिए। यानी कि प्रस्तावना के जो क्वेश्चन हैं, जो क्वेश्चन से आंसर, आंसर से क्वेश्चन, फिर क्वेश्चन से आंसर, आंसर से क्वेश्चन, आंसर से क्वेश्चन और क्वेश्चन से आंसर, इस तरीके से हमारे जिग जैग वाली प्रस्तावना प्रश्न होंगे तो बच्चे के पूर्व ज्ञान को जानने में हमें सहायता प्राप्त हो सकती है। लास्ट क्वेश्चन जो हम पढ़ा रहे हैं, जैसे मैंने पढ़ाया आपातकाल के बारे में आप क्या जानते हैं, तो ये क्वेश्चन में हम निरुत्तर हमको नहीं लिखना है, संभावित उत्तर लिखना है, क्योंकि हम आगे पढ़ेंगे और इसका उत्तर निकालना हमें संभव हो जाएगा। नेक्स्ट आता है उद्देश्य कथन, इसी के नीचे हमें उद्देश्य कथन करना है। जैसे आज हम आपातकाल के बारे में विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे, इस तरीके से हमें उद्देश्य कथन लिख, लिखना होता है। देखिए स्टूडेंट, अब आती है हमारे पाठ का प्रस्तुतिकरण। तो हम जो दैनिक पाठ योजनाओं के अंदर पढ़ते हैं उससे थोड़ा अलग आपका वार्षिक पाठ योजना है, आपकी समालोचना पाठ योजना है। यानी कि इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को बोल देती हूँ कि criticism lesson and annual lesson, इन दोनों का पैटर्न थोड़ा चेंज होता है। उस पैटर्न में हम क्या करते हैं कि जो हमारी फाइल होती है उसको पूरे दोनों पन्नों को कवर अप करते हुए हम प्रस्तुतिकरण करते हैं। इसमें लेफ्ट हैंड की साइड हमें सहायक सामग्री लगानी होती है और राइट हैंड की साइड हमें क्या लिखना होता है, पहला हमारा होता है शिक्षण बिंदु, सेकंड हमारा होता है छात्र अध्यापक क्रिया या छात्र अध्यापिका क्रिया, नेक्स्ट होता है विद्यार्थी क्रिया और तीसरा होता है इसके अंदर श्यामपट्ट सार। क्योंकि एक साइड में हमने कॉलम कितने बनाने हैं, चार, और एक साइड में कॉलम हमने बनाने हैं एक, यानी कि सहायक सामग्री का एक कॉलम होगा और अगले पेज पर शिक्षण बिंदु, छात्र अध्यापिका क्रिया, विद्यार्थी क्रिया और श्यामपट्ट सार। इस तरीके से हमें पहला टीचिंग पॉइंट हमारा यहाँ खत्म होता है। नेक्स्ट टीचिंग पॉइंट दूसरे पेज पे हम प्रस्तुत करेंगे, सेम पैटर्न रहेगा, एक साइड में हमें सहायक सामग्री लगानी होगी, दूसरी साइड में शिक्षण बिंदु और छात्र अध्यापक क्रिया, विद्यार्थी क्रिया एंड श्यामपट्ट सार। नेक्स्ट तीसरा टीचिंग पॉइंट हमारा होगा, तीसरा शिक्षण बिंदु जो हमारा है वो सेम होगा, जैसे सहायक सामग्री, शिक्षण बिंदु और उसके बाद छात्र अध्यापक क्रिया, उसके बाद विद्यार्थी क्रिया, लास्ट हमारा होता है श्यामपट्ट सार। इस तरीके से तीन टीचिंग पॉइंटों के तीन पन्नों पे हमको इस टीचिंग पॉइंटों को दर्शाना होता है। अब हमने पूरे पाठ को पढ़ाया है तो इसका मूल्यांकन करना भी हमें ज़रूरी होगा। तो मूल्यांकन के लिए हमें जो वही पैटर्न अपनाना है कि हमको लेफ़्ट हैंड की साइड नहीं लिखना है कॉपी में, यानी कि आपकी फाइनल लेसन की डायरी में हमको राइट हैंड साइड में ही मूल्यांकन प्रश्न लिखने हैं। जो हमने पढ़ाया है उसी को देखते हुए हमें बच्चे का मूल्यांकन करना है, यानी कि मूल्यांकन प्रश्नों को प्रदर्शित करना है। इस तरीके से हमको फाइनल लेसन की प्रोजेक्ट को पूरा करना है। अब देखिए स्टूडेंट्स देखिए स्टूडेंट्स, इस तरीके से आपकी फाइनल लेसन की डायरी होगी। इस डायरी के अंदर हमें जैसे अलग से कुछ सहायक सामग्री का यूज करना है तो हम किस प्रकार से करेंगे। जैसे मैं आपको ये ओ एच पी है, ये आपको साइंस की बता रही हूँ, लेकिन आप जो भी सब्जेक्ट अपना पढ़ाते हैं उसकी ओ एच पी आप तैयार कर सकते हैं। जैसे ओ एच पी की सीटें कुछ इस तरीके से दिखाई देती हैं। इनके अंदर हमें ड्राइंग या हमें जो भी चीज़ें दर्शानी होती हैं वो सहायक सामग्री के रूप में हमें यहाँ पे लेनी होती है। देखिए स्टूडेंट्स, इसके अलावा हम अगर पी पी टी से लेसन पढ़ाते हैं तो सीडी के अंदर, ये सीडी है, इस सीडी के अंदर हमें सारी चीज़ों को, जो भी तीनों टीचिंग पॉइंट हैं उनको हमें फिल करना होता है। और इस सीडी को हमें पावर हेड हेड जो प्रोजेक्टर होता है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन जो होता है, वो आपको अलग से व्यवस्था कराई जाती है हमारे जहाँ पे आपका लेसन लगता है वहाँ पे, और वहाँ आपको इस सीडी के माध्यम से प्रोजेक्टर के द्वारा आपको पढ़ाया जाता है। वैसे ही ओ एच पी की भी व्यवस्था हम करवाते हैं, लेकिन आप प्रेजेंटेशन जितना अच्छा देंगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। तो स्टूडेंट्स, आज मैं आज तक का आज के मेरे इस वीडियो में मैं आपको ये संदेश यहीं तक पहुंचाने वाली हूं, क्योंकि इस संदेश के माध्यम से मैं चाहती हूं कि आपका फाइनल लेसन, आपके आ, होने वाले जो प्रायोगिक परीक्षा है उसका आप सही तरीके से उस कार्य को, उस क्रियाविधि को आगे बढ़ा सकें। नेक्स्ट हम आपके लेसन को लेके प्रस्तुत होंगे जो आपके लैंग्वेज के होंगे। लैंग्वेज का भी सेम पैटर्न होता है, जिस प्रकार से आर्ट और साइंस का पैटर्न सेम होता है उसी प्रकार हिंदी, संस्कृत, इंग्लिश एंड उर्दू, इसके भी थोड़े डिफरेंट पैटर्न होते हैं लेकिन सेम जैसे ही होते हैं। उनको लेकर मैं आगे की वीडियो में प्रस्तुत होंगी। अगर आप को मेरा ये चैनल पसंद आया हो, अगर आपको मेरी ये पाठ्य योजना समझाने का तरीका पसंद आया हो तो मुझे कमेंट।